हेलो फ्रेंड आज मैं इस वीडियो में एक आन्बोक्सिंग करने वाला हूँ मैं अभी अभी एक नेक बेंड पर्चेज किया हूँ ओनलाइन में आप सभी देख पा रहे होंगे इस स्नेक बेंड का अन्बोक्सिंग और फूल रिव्यू इस वीडियो में करने वाला हूँ तो वीडियो स्टाट करने से पहले आप लोगों को मैं बोलना चाता हूँ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए उसके साथ बेल आइकन को दबा दिजिये ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आप लोड करूँ और सबसे पहले पहुंचे आप तक आई कोउसिक्सर वेल्कम यू टू यूर फेवराइट चैनल कम्पूटर गुरू तो चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं पहले इस बॉक्स का अनबोक्सिंग कर लेते हैं यह थीए है विया है और एक बॉक्स है और एक बिल दिया हुआ है आप सभी देक पारत एह होंगे मैं इस बोक्स में रखता हूं यह बिल इसको विसाल में रखता हूं यह आप देख पा होंगे बॉट का रौकट जेड टू 55 प्रो प्लस नेक बेंड है जिसका सामने कीare ब्रांडिंग दिया हुआ है बॉट सपोर्ट कि रौकट जेड टू 55 प्रो प्लोस फिर इसमें है बीस्ट मोर्ड दिया हुआ है तीन फॉर्टि आ्वार नॉन स्टप ने एएस एपी चार्ज मतलब इसमें स्पीड चार्ज एवेलेबूल है और साइड में बॉट का ब्रांडिंग है नीचे की और बार कोड दिया हुआ है ठीके और पीचे में कुछ हाइलाइट दिया हुआ है बॉट सिगनेचर साउंड आई पीएक्स सेवेन वाटर एंड सुट से ब्लूटूथ भार्शन 5.2 विट डुवाल प्यारिंग मतलब इस ब्लूटूथ में हम डुवाल प्यार कर सकते हैं ठीके मैगनेटिक येर बोर्ट सिंगल प्रेस वोईस एसिस्टेंट टाइप-C इंटरफेस 10 मिनिट इकल टू 10 आवर मतलब अगर हम 10 मिनिट चार्ज करते ह है तो ओ टेन आवर का बेक अफ देगा बोलके बोट कमपानी बोल रहा है ठीके और इस पेकेट के अंदर है वन रोकेट जेर 255 प्रो प्लोस नेक बेंड वन यूस्बी टाइप-C केबूल टू पेर अफ एडिशनल एर मॉप्स एक स्मॉल है और एक लार्ज है वन वारेंट के अंदर एस अभी प्रोडक्ट एवेलेबूल है फिर चार्चिंग नॉर्म एंड गाइडलाइन यहां पर कुछ लिखा हुआ है चर्जर और एड़ोप्टर एट फाइब वोल्ड टू एम्पियर एंड स्टेंडर केबूल 25 स्ट्रांड अड़ डरेट 0.06 mm डाइमिटर और स्ट्रांड ठीके तो यह सभी दिया हुआ है तो चलिए देखते हैं इस बॉक्स को ओपेन करते हैं और देखते हैं उसके अंदर ब्लूटूथ किस तरह दिख रहा है और उसका लूप कैसा है ठीके ब्लूटूथ का लूप कैसा है और किस तरह दिख रहा है और अंदर में ज पखेट थीग है इस बॉक्स को भी स्टाइड में रखते हैं आप यह देख पा रहे होंगे ठीक है इसको फिलल साइड में रखते हैं और इस प्लास्टिक कभर के अंदर क्या ग्या है देखते हैं यहां पर देखिए एक टाइप सी चार्जर कैबूल दिया हुआ है इसमें ऐर पिर उसके बाद इसमें है एक यूजर मनौल यह आप देख पा रहे होंगे उसको साइड में रख देते हैं इसमें और एक है यूजर मनौल और एक है वारेंटी कार्ड आप यहां पर देख पा रहे होंगे यह वान येर का वारेंटी दे रहा है उसके साथ एक स्टिकर भी दि जिपका सकते हैं तो यह सब चीज इस बॉक्स के अंदर दिया हुआ है उसके बाद देखते हैं अभी हमारा जो ब्लूटूथ नेकवेंड है किस तरह का है इसको फिलाल साइड में देखते हैं यह आप देख पा रहे होंगे इसमें दो दो बेटरी लगा हुआ है इसमें एक है और इसमें एक है इसका प्रीबियस भासण जो था उसमें इसी के अंदर एक जो सभी आप ऑन वोल्ूब आप डाउन बटन इसी के अंदर दिया हुआ था लेकिन उसके लिए इस बर ये दूसरा एक स्लोट कर दिया है ठीक है इसमें टाइप सी चार्जिंग पोट यहां पे है आप टाइप सी से चार्ज कर सकते हैं और यहां पे तीन बोटन है बीच वाला ये प्ले और पोज अगर आप लॉंग प्रेस करते हैं तो उसको आफ और हम इसी से करेंगे और एक प्लॉस का एक माइनस का है जिसको यूज करके हम भॉलूम आप डाउन कर सकते हैं मतलब अगर हम माइनस में क्लिक करते हैं तो यह बॉलूम डाउन करेगा अगर प्लॉस में क्लिक करते हैं तो भॉलूम आप होगा ठीक है अगर हम प्लॉस में तो नेक्स ट्राक को प्ले कर देगा माइनस में लॉंग प्रेस करते हैं तो ओ प्रिवियस ट्रेक को प्ले कर देगा उसी तरह यह जो एयर वर्ड है यह टोटली मेटल का है इसका बील्ड क्वालिटी अच्छा है फिर यहां पर एक दिया हुआ है लोक हमारे कान के अंदर यह कर देगा यह मेगनेटिक टेव है मतलब अगर हम उसको लुच छोड़ देते हैं तो ओ इधर उधर नहीं जाएगा एक साथ दोनों रह जाएगा और इसका जो यह रहे इसका भी विल्ड क्वालिटी बहुत है तो यही था इस यह वर्ड का आन्वक्सिंग और फूल रिव्य अगर आप लोगों को मेरा एफ इच्छा लगा तो आप मेरे विडियो को लाइक किजिए उसके साथ इस विडियो को आपके जितना नियर एंड दियर में है उनके साथ सेर किजिए और किसी को भी चाहिए होगा ये येरबर्ड तो इस येरबर्ड का लिंक में अपना इस वीडियो का डेस्क्रिप्शन में डाल दूंगा आप लोग औहीं से पर्चेज कर सकते हैं तकि आपको एक ओर्जिनल प्रोड़क्ट मिल पाए उसके साथ आप मे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो इसमें इसी तरह का आनबोक्सिंग और साइड विल्डिंग और मोबाइल या कम्पूटर रिलेटेड नया नया वीडियो आप सभी को मिलता रहेगा उसी लिए बिना सब्सक्राइब किये आप मत चाहिएगा आज के लिए इतना ही ठेंक यू, have a good day.